प्रिय विद्यार्थियों, दिग्विजय प्राणीशास्त्र के इस व्याख्यान में आज अपना विषय Fertilization, निषेचन रहेगा। हमने अभी तक किस प्रकार गैमीट्स का निर्माण होता है वो सारा पढ़ा। अब अपन इन गैमीट्स के द्वारा किस प्रकार से इनका निषेचन होकर जाइगोट का निर्माण होता है, फिर विभिन्न परिवर्धन की अवस्थाएं जैसे क्लीवेज है, मोरुला है, ब्लास्टुला है, गैस्ट्रुला है, न्यूरुला है, फिर इसके अंदर डिफ्रेंशिएशन होकर किस प्रकार से एक जीव बनता है उसका पूरा अध्ययन करेंगे। उसमें सबसे पहले आया अपना ये निषेचन, Fertilization किस प्रकार होता है। आज का व्याख्यान अपना प्रारंभिक जानकारी देने वाला होगा। मैंने चित्र आपके सामने बनाया है, उस चित्र में मादा जननांग मैंने दर्शाए हैं, जिसमें सबसे पहले नीचे वेजाइना, सर्विक्स, यूट्रस और यूट्रस के दोनों सिराओं की ओर उभार निकलती हुई फेलोपियन ट्यूब और फेलोपियन ट्यूब का पश्च सिरा कुछ फूला हुआ जिसे एम्प्यूला कहते हैं, उस एम्प्यूला से अंगुली नुमा रचनाएं जिसे फिम्ब्री कहते हैं और उससे लगी हुई ओवरी जो मीजोवेरियम के द्वारा शरीर से अटैच्ड, एब्डोमेन से अटैच्ड रहती है, वो स्ट्रक्चर मैंने बनाए हैं। उसके बाद जब ओवरी में हमने किस प्रकार ऊजेनेसिस होता है वो सारा अध्ययन किया। यहाँ चित्र के अंदर ग्रेफियन फॉलिकल जब परिपक्व हो जाता है उसके बाद में उसमें से सेकेंडरी oocyte release होता है, उस प्रोसेस को ओव्यूलेशन कहते हैं। यह मादाओं में मनुष्य मान मादाओं में चौदहवें दिन उसकी मंथली साइकिल के अंदर ये ओवुलेशन होता है और ये अंडा तुरंत, ये जो अंगुली नुमा रचनाएँ फिम्ब्री होती है उसके द्वारा इसको एकत्रित कर कर अंदर की ओर, एम्प्यूला की ओर खींच लिया जाता है। ये एम्प्यूला के अंदर 48 घंटे तक इंतज़ार करता है स्पर्म का Fertilization हेतु। अगर Fertilization नहीं होता तो ये रक्त प्रवाह के साथ में शरीर से बाहर निकाल दिया जाता। अगर इसको स्पर्म यहाँ पर एम्प्यूला रीजन में पहुँचने में सफल होता है, हमें मालूम है यहाँ पर पहुँचने वाले शुक्राणु की संख्या लाखों में होती है। तो जब यहाँ पहुँच जाते हैं तो निषेचन करने में वो सफल होते हैं और मात्र एक स्पर्म शुक्राणु ही सफल होता है। वो अपन जब इनके एक एक स्टेप्स पर चलेंगे तो विस्तृत रूप से मैं आपको बताऊंगा कि किस प्रकार एक ही मात्र सामान्य परिस्थितियों के अंदर स्पर्म अंदर एंटर करता है। हमें मालूम है कि ऊसाइट के ऊपर की ओर जोना पेलुसिडा और जोना और कोरोना रेडिएटा दो अस्तर पाए जाते हैं। उनको भेद कर स्पर्म को अंदर प्रवेश करना होता है। स्पर्म का मात्र जो इसका शीर्ष भाग है, हेड रीजन, जिसके अंदर न्यूक्लियस और प्रॉक्सिमल सेंट्रियोल हैं, मात्र दो अंदर प्रवेश करते हैं, बाकी सारा हिस्सा बाहर रहता है। अंदर प्रवेश करने के बाद में प्रॉक्सिमल सेंट्रियोल द्वारा विदलन, जिसे क्लीवेज कहते हैं, वो प्रक्रिया शुरू होती है और अंदर प्रवेश करते ही ये सेकेंडरी ऊसाइट दूसरी पोलर बॉडी रिलीज करता है और ओवम को परिपक्व करता है।
अब इन दोनों के प्रोन्यूक्लियाई, स्पर्म का और ओवम का, ये दोनों आपस में फ्यूज करते हैं। हमको मालूम है दोनों एन एन है, अर्थात तेईस तेईस क्रोमोसोम्स दोनों में, दोनों मिलकर टू एन बनते हैं, अर्थात छियालीस क्रोमोसोम्स पुनः फ्यूज्ड सेल जिसे जाइगोट का है उसके अंदर डे वन पर ये बनते हैं। उसके बाद में आगे वाले तीन दिनों तक विदलन की प्रक्रिया होती है। पहले दो सेल बनेंगे, फिर चार बनेंगे, आठ बनेंगे। आठ बनने के बाद में मोरुलेशन की प्रक्रिया शुरू हो जाती है। इस मोरुलेशन के अंदर सोलह सेल्ड अपने को मोरुला मिलता है, जो ठोस बॉल के समान होता है। ये डे फोर पर मिलता है, चौथे दिन अपने को। मोरुलेशन के बाद में ब्लास्टुलेशन शुरू होता है, जिसमें ब्लास्टोमियर्स का निर्माण होता है और ब्लास्टोसील इसके अंदर बनती है। ये डे फाइव पर बनती है। उसके बाद में ये अब ये जाइगोट धीरे-धीरे चलता हुआ यूट्रस के अंदर आ गया और यूट्रस की सतह पर अब इसको इम्प्लांट होना है। तो मैंने डायग्राम नीचे ब्लास्टुलेशन के बाद में इम्प्लांटेशन का बनाया है। उसके अंदर ये जोना पेलिसुड किस प्रकार से ये अस्तर हटता है और ये इस दीवार पर चिपक, इस प्रकार ये सातवें दिन ये भ्रूण यूट्रस में प्रत्यारोपित हो जाता है। ये था चित्र के माध्यम से आज आपको सारा Fertilization समझाने की एक सामान्य विधि। एक बार स्मरण करते हैं कि स्पर्म रिलीज होने के बाद में इसने कौन सा पथ चुना, path of sperm in mammals. सबसे पहले टेस्टीज के अंदर सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल्स में बना, फिर रेटिटी टेस्टीज में आया, वहाँ से वासा एफरेंशिया में आया, फिर एपिडिडाइमस में आया, वहाँ से चलकर वासा डिफरेंस, वासा डिफरेंस से सीधा ये अब आता है फीमेल यूरोजेनाइटल ट्रैक्ट के अंदर, विजाइना में, सर्विक्स, फेलोपियन ट्यूब और एम्प्यूला रीजन में, जहाँ पर इंतज़ार करता हुआ ओवम होता है, उसको वहाँ पर आकर निषेचन करता है, that is Fertilization करता है। इसी प्रकार से हम ओवम की बात करें, path of ovum in mammals, तो ओवरी के अंदर ग्रेफियन फॉलिकल्स के अंदर परिपक्व जो फॉलिकल होता है ग्रेफियन फॉलिकल, उसके बाद में सेकेंडरी ऊसाइट के तौर पर ये रिलीज़ होता है। इस प्रोसेस को ओवुलेशन का है। फिर ये तुरंत जो अंगुली नुमा रचनाएं हैं फैलोपियन ट्यूब के पश्च सिरे पर फिम्ब्रीज, उन द्वारा ये एकत्रित कर लिया जाता है और एम्प्यूला रीजन में जाकर 48 घंटे तक इंतज़ार करता है स्पर्म का Fertilization के लिए। तो अपन ने स्पर्म का भी देखा एम्प्यूला रीजन में पहुंचने तक का, और इसी प्रकार से इस ओवम का भी एम्प्यूला रीजन तक पहुंचने का। अब आया ये Fertilization की परिभाषा अगर देनी हो तो इसकी परिभाषा क्या होगी? It is the process of union of male and female gametes और fusion, fusion of pronuclei of sperm and ovum producing a diploid zygote. अर्थात दोनों नर और मादा के गैमेट्स का मिलना और उस गैमेट के अंदर जो उपस्थित प्रोन्यूक्लियाई है उन दोनों का आपस में फ्यूजन होना और जाइगोट के निर्माण, ये सारी प्रक्रिया Fertilization में आती है। Fertilization के पांच चरण हैं। पहला है कैपेसिटेशन, दूसरा है एक्रोसोमल रिएक्शन, तीसरा है फास्ट ब्लॉक ऑफ पॉलीस्पर्मी, किस तरह से तुरंत पॉलीस्पर्मी एक से अधिक अंदर न प्रवेश कर जाए उसके लिए फास्ट ब्लॉक में क्या-क्या होता है, और चौथी है स्लो ब्लॉक ऑफ पॉलीस्पर्मी, और आखिरी है एम्फीमिक्सिस, जो जैसा परिभाषा में कहा था fusion of pronuclei of sperm and egg. यह आज मैंने आपको एक प्रारंभिक जानकारी चित्र के माध्यम से देने का प्रयास किया है। अब अपन ये जो विभिन्न स्टेप्स हैं Fertilization का, उनके बारे में एक एक करके अध्ययन करेंगे। मेरे द्वारा दिए गए असाइनमेंट का भी ध्यान रखें, उनका भी उत्तर देने का प्रयास करें। धन्यवाद।